नीति वचन 24 अध्याय 16 वचन पढ़ लेंगे।
क्योंकि धर्मी चाहे सात बार गिरे तो भी उठ खड़ा होता है, परंतु दुष्ट लोग विपत्ति में गिरकर पड़े ही रहते हैं।
Praise the Lord, hallelujah. धर्मी लोग, कौन सा लोग? धर्मी लोग सात बार भी गिर गए तो फिर उठ जाता है। Praise the Lord. मेरा भाई बहन, कुछ लोग क्या है, अरे छोटा परेशान है, हम ऐसा हो गए वैसा हो गया, डरो मत। तो सात बार भी गिर गए तो भी फिर उठा के खड़ा करके चलाने वाला जिंदा खुदा है। कुछ लोग दुनिया से डरते रहता, लोगों से डरते रहता, विरोध लोगों से डरते रहता है, परिवार से डरते रहता है, रिश्तेदार लोगों से डरते रहता है, अलग अलग सिचुएशन से डरते रहता है। मेरा भाई बहन, धर्मी लोगों को कितने सात बार भी अगर गिर गए तभी, सात बार के मतलब क्या है, कितने बार भी गिर गए तभी परमेश्वर हाथ दे के उठाने वाला है। और अपन वचन में देखते हैं, यीशु मसीह एक समय में समुंदर पे चल रहा था। कहाँ चल रहा था? समुंदर का ऊपर चल रहा था, पानी के ऊपर चल रहा था। Praise the Lord. तो पेत्रुस ने उनको पूछा है, परमेश्वर मैं भी पानी के ऊपर चलना चाहता, लेकिन पानी के ऊपर चल रहा था। कब तक चल रहा था? उनका नजर सीधा परमेश्वर के तरफ जो लगाया है, जब तक पानी के ऊपर अच्छा चल रहा था। क्यों? परमेश्वर के ऊपर नजर लगाया। लेकिन जब उनका नजर उधर इधर गया, अरे हवा है, ये है, वो है, डर गया है, डूब जाना शुरू हो गया है। मेरा भाई बहन, इसलिए अपना नजर हमेशा परमेश्वर के ऊपर ही लगाना चाहिए। अपना निशानी परमेश्वर के ऊपर ही लगाना चाहिए। अपना निशानी दुनिया के तरफ नहीं जाना चाहिए। निशानी जब सीधा रहता गोली मारता है, मार सकता है। निशानी अगर उधर इधर गया फेल हो जाएगा। Praise the Lord. मेरा भाई बहन, आपका निशानी हमेशा जिंदा खुदा को पर रहना चाहिए। हर दिन उसलिए प्रार्थना करना जरूर, विदाउट फेल प्रार्थना करना है। वचन में देखते हैं, जिस दिन अपन प्रार्थना नहीं करते हैं पाप करा जैसा है। इसलिए हर दिन प्रार्थना करना, हर दिन स्तुति करना, हर दिन आराधना करना, हर दिन बाइबल पढ़ना, ये परमेश्वर का संगति रहना है। परमेश्वर के साथ मिलजुल के चलना चाहिए। यही तो है बात। Praise the Lord. मेरा भाई बहन, अपन दुनिया को नहीं देखना चाहिए। पेत्रुस ने दुनिया को, बादल को और हवा को देख के डर गया। डरने से डूब जा रहा था। इसलिए डरो मत, आपका निशानी परमेश्वर के ऊपर ही लगाओ। दुनियादारी को डरो मत और लोगों को डरो मत। जो जिंदा खुदा को डरता है उन्हों दुनिया को नहीं डरता है। याद रखो मेरा भाई बहन, जो आकाश पृथ्वी सब कुछ बनाए सो परमेश्वर को जो डरता है उन्हों किसी की भी नहीं डरता है। मतलब क्या है? जिसको जो इज्जत देना, रिस्पेक्ट करना वो देता, लेकिन डरता नहीं। रिस्पेक्ट तो करना ही करना ही है। वचन में भी देखते हैं अपन, जिसको कितने रिस्पेक्ट देना, अधिकार लोगों को उतना देना चाहिए। लेकिन दुनिया में अपन डरना है, केवल जिंदा खुदा को डरना चाहिए। मेरा भाई बहन, जिंदा खुदा को जो डरता है उनके साथ आत्मा में पवित्र आत्मा से परमेश्वर उनके साथ रहता है। आगे पीछे उनको घेर रखता है, आगे पीछे घेर रखता है। लेकिन परमेश्वर जिंदा खुदा यीशु मसीह ने वो नहीं दिखता, लेकिन साथ में रहता है। परमेश्वर जिंदा खुदा नहीं दिखने वाला है, लेकिन काम करने वाला है। मेरा भाई बहन, इसलिए ये वचन में देखते धार्मिक सात बार भी गिर गए तभी उठाने वाला है, चलाने वाला है, डरो मत। कौन धार्मिक होता है? प्रभु यीशु मसीह का लघु में विश्वास करके, उनको ऊपर विश्वास करके, उनको वचन के ऊपर विश्वास करके। और प्रेरितों का काम दूसरा अध्याय अड़तीस वचन अनुसार पाप का क्षमा होने के बाद, क्या होने के बाद? पाप का क्षमा होने के बाद और उनका लघु में शुद्ध होना चाहिए। परमेश्वर का लघु में शुद्ध होना चाहिए। Praise the Lord. जब भी नीतिमान धार्मिक होता बोल के देखते हैं। Praise the Lord. बहुत से लोग सोचते हैं, ओ मैं बहुत अच्छा हूं, धार्मिक है। कैसा धार्मिक है? ऊपर से अंदर से, ऊपर से दिखने से हाँ बहुत सुंदर दिख रहा ब्रदर, बहुत सुंदर दिख रहा सिस्टर, बहुत अच्छा दिख रहा है। ऊपर से दिखना, अंदर से दिखना।
दुनिया का लोग ऊपर से देखने वाला है, परमेश्वर आपका मन देखने वाला है, आपका मन मंदिर देखने वाला है। इसलिए मेरा भाई बहन, कुछ टाइम में शैतान ने क्या करता है, ओह तुम ये गलती कर दिया है, तुम खत्म हो गया है, परमेश्वर तुम्हारे को दूर हो गया है, तुम्हारे साथ कोई नहीं है, ऐसा निराश लाता है। मेरा भाई बहन, वचन में देखता है कुछ गलती हो गई तो परमेश्वर जिंदा खुदा मेरे को माफ कर दो, माफ कर दो, क्षमा कर दो बोल के मानना छोड़ना, परमेश्वर के चरणों में मानना छोड़ना है। लेकिन इसलिए सात बार गिर गए तो भी, सौ बार गिर गए तो भी उठाने वाला है, बचाने वाला है, संभालने वाला है, चलाने वाला है। जीवन दिया सो परमेश्वर जिंदा खुदा आपके साथ में है, डरो मत। Praise the Lord.